कर्ज में लगातार फस्ता जा रहा हूं और बार बार ऐसा लगता है कि आदम अत्या करना है। हमारे देश में रोजाना कर्ज के कारण कई किसान आदम हत्याएं कर रहे हैं। प्रंतु बड़े अफसोस की बात है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने कर्ज माफी की घोशला की उसके बाब जूद भी ललतपूर जनपत के महरोनी बलाक ग्राम पंचयात किसर्दा के मजरा टपरियन में मुन्ना लाल को नहीं मिला कर्ज माफी का फाइदार मैं संकालाल और ये म 2014 में स्ट्रीट बैंक महरोनी से 75,000 रुपे का कर्जा लिया था जो आज तक अधा नहीं कर पाया हूँ खेती के लिए लिया था तो बार बार फसल ना होने की वज़े से कभी पानी ज़्यादा गिर जाता है कभी बूले पड़ जाते हैं लगभग 55,000 बिजली का बिल बाकी है परिशानिया तमाम है स्रीमती जी का आपरेशन हुआ था किडिनी का जिसमें लगभग 67,000 रुपे लगे मुझे भी सीरियस दो बार अटेक आ चुकी है जिसमें लगभग लाख रुपे का खर्च हुआ जिससे मैं लगातार कर्ज में आपकी आमदानी खेती से कम हुई है तो आपका जीवन कैसे चल रहा है मंच दूरी कर रहा है मंच दूरी कर रहा है मंच दूरी कर रहा है मंच दूरी सब को पीट भर रहा है पांच लोग अनको और खेती बारी में कुछ हो नहीं रहा हूँ बच्ची हमाई एड़ीशन नहीं हो पा रहा हूँ, यह गरीबी से मैंने साल स्वाई बीविका नंद से दजमी क्लास पास की है लेकिन इस्कूल के आठ हजार रुपे नहीं भर पाए हैं इसे उन्होंने माशिर नहीं दी मेरा आईटी आई में नाम भी आ चुका था लेकिन मेरी पढ़ाई रुप चुकी है हर आदमी कहता है कि तुमने इतना ही नहीं कर पाए कि बच्ची की पढ़ाई पूरी करवा सको इसके अलावा मानस एक तो दिमाग में परिसानियां बनी रहती है कर्ज कैसे पूरा किया है अब तो ऐसा लगता है कि आत्मात्या की जाए और कुल कुल पूंचारा नहीं वचा है हम तो यही कहेंगे कि साब हमारे जितने भी सरकारी करजे हैं वो माफ हो और हमें कुछ ऐसी मदद मिले जिस्से की परिवार की आर्थी किस्तिती सुधरने के साथ में जीवन की गाड़ी चल सके हो में और मेरा समदा यह चाहता है कि मुन्ना लाल को करज माफी का फायदा मिले जिससे इस परिवार का जीवन बचा आजा सके इस वीडियो को देखने वाले आप सभी दर्शकों से हमारी अपील है कि आप लोग ललत्पुर जनपत के डियम के मोबाईल नंबर 94494949 पर फौंट करके दवाब नाए ताकि मुन्ना लाल का करज माफ हो और इनके जीवन को परिवार को जीवन को बचा आजा सके मैं सकालाल पुन्देल का छेतलत्पुर से इंडिया अनहेट के लिए